सिविल कोड कैसे काम करता है उसकी प्रोसेस या प्रोसीजर सिविल प्रोसीजर कोड से गवन होती है अब सीपीसी में टोटल 11 पार्ट्स है जिसके अंदर 158 सेक्शन हैं और इनसे से भी connect होता हुआ, CPC में एक schedule है, schedule first, इसके अंदर 51 orders हैं, और हर orders के अंदर rules दे रखे हैं, और कई orders के अंदर तो 50 से भी जादा rules हैं, अब जो ये 158 sections हैं, वो substantive part हैं CPC का, और जो 51 orders हैं, ये procedural part हैं CPC का, तो आज का हमारा topic यही है, procedure of civil court, अब suppose, bunty को relief चाहिए, चिंटू से, अब bunty को सबसे पहला काम करना पड़ेगा, कि उसे plant तियार करनी होगी, अब plant तियार करने के लिए, उसे इन दोन orders की help लेनी पड़ेगी, that is order 6 और order 7, अब plant तियार करके, वो court में file करेगा, और अगर plant admit कर दी court ने, तो order 4 के तहत, bunty का case institute ह हो जाएगा, अब institute होने के बाद, जिसके again, suit file किया गया है, bunty ने, that is, चिंटू, court उसे भेजता है, summon, अब summon दिया है, order 5 में, अब वो summon भेजी गई, चिंटू के बास, तो चिंटू को कहिंगे, defendant, अब चिंटू के पास, दो option है, पहला तो है, कि वो summon के जवाब में, वो court म written statement जमा करा सकता है, written statement file होता है, order 8 और order 6 के according, और order 6, plaint में भी use होता है, और written statement में भी, अब या फिर चिंटू के पास, दूसरा option है, कि वो court में appear ही ना हो, अब इसका effect दिया है, order 9 में, अब suppose, चिंटू court में पेश हो जाता है, अब court के सामने पेश होगा, तो चिंटू का करा जाए जाएगा examination, that is order 10 के according, और ये examination plaintiff का भी होगा, मतलब bunty का, अब ये एक तरीके से oral examination होता है, इसमें court का objective होता है, जितने भी suit में fact arise हो रखे हैं, उन्हें sort करना, confine करना, for example, जब bunty ने plain file करी होगी, तो उसने जितने maximum से maximum ground हो सकते हैं, dispute के वो सारे लिए होंगे, अब उसमें से जब written statement आएगा, चिंटू की तरफ से, तब पता चलेगा कि उसमें से आधी बाते तो सही नहीं थी, अब होता क्या है actual में, कि written statement जब सामने से आता है, तो वो बंदा कहता है कि written statement में, कि this fact is admitted, this fact not admitted, या ये fact गलत तरीके से बताया गया है, वो पूरा का पूरा वह नहीं पर सोट हो जाते हैं, और फिर examination जब court करता है, तो issues और confine हो जाते हैं, पता चलता है कि कितने genuine issues हैं, और फिर भी court को लगता है कि party ने कुछ facts छुपाए हैं, तो वहाँ पर order 11, 12, 13 और 19 की मदद से, वो कमी भी पूरी की जाती है, parties ने जो fact court को नहीं बताये, और court को ल करवाना, order 12 आता है, admission करवाना, order 13 आता है, चीजों को paste करने के लिए कहना, या चीजों को impound करना, और order 19, affidavit पे कुछ चीजे कहलवाना, तो चार order की मदद से, चीजे बाहर आती हैं, और जब सारी चीजे बाहर आती हैं, और जब सारी चीजे बाहर आ जाती हैं, फिर हम post हैं, order 14 पे, यहां पे main issues frame होते हैं, यहां पे decide होता है कि court को decide क्या करना है, अभी तक court ने कोई खास role play नहीं किया, यहां से court का असली गाम शुरू होता है, अब फिर court क्या करता है, गवाहों को बुलाता है, order 16 में, उनका examination होता है, witness का, order 18 में, और जरूरत लगे तो court adgen भी क इसमाल करते हुए, finally post है, court order 20 पे, that is judgment and decree, अब judgment के बाद अगला step होगा, या तो order 21 execution का, या execution नहीं होगा, तो party appeal करेगी, अब अलग-अलग appeal का procedure दे रखा है, order 41 से, order 45 तक, अब यह पूरी process है, civil court कैसे काम करता है, अब यह process हर suit में सेम ही रहती है, for further videos of cpc, you can click on the playlist